शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे जी की वो तीन उपलब्धियां कौन सी हैं जो मैं ये कहूं कि कोई शिक्षा मंत्री नहीं कर पाया, वो अरविंद पांडे जी ने की। इस एक्ट का आपने जिक्र किया था,
बिल्कुल वो गरीब जो बच्चा पढ़ना चाहता था।
बिल्कुल, मैं तिलक जी, मैं आपको, मैं हमारी आपकी बात एक ही है, हम कह नहीं पा रहे, मैं समझा नहीं पा रहा हूँ, मेरी कोई बात मैं क्यों कहूँ भाई, मुझे क्या आवश्यकता पड़ी कहने की?
आपने नहीं कहा कि मेरा नाम क्यों उछाला जा रहा है।
कर लीजिए,
गारंटी तो उनके विधानसभा क्षेत्र की जनता भी नहीं देती
मैं गारंटी दे सकता हूँ, अरविंद पांडे गारंटी दे सकता है, हरक सिंह रावत संघ का स्वयंसेवक है।
कि हरक सिंह रावत नहीं जाएंगे।
हमारे यहाँ तो देखो, सुनो जी, नहीं, बिल्कुल कहीं से कहीं तक कोई ऐसी बात नहीं है।
आपके विभाग के मंत्री नाराज होकर दिल्ली पहुंच गए कि उनकी सुनी नहीं जाती है।
सार्वजनिक रूप से यह कहा था कि यह मेरी चुनौती है कि मैं सिर्फ अपने विभाग की बात करता हूं, मैंने ग्यारह हजार से ज्यादा नौकरी दी।
आप कमिटमेंट के बहुत पक्के हो और ये बात हमने भी आपसे सीखी है।
नमस्कार, मैं आपके साथ तिलक चावला। आज बात होगी दो के दम की। जी हां, दो का दम। मेरे साथ मेरे सहयोगी सुभाष जुड़ेंगे और साथ ही बात होगी आज उत्तराखंड की ऐसी शख्सियत की, वैसे वो किसी परिचय के मोहताज नहीं, बेहद आक्रामक और अपने बात को दमदार तरीके से रखते हैं और उत्तराखंड की सियासत में मौजूदा वक्त में जो मंत्रालय उनके पास है वो है खेल मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय और पंचायती राज मंत्रालय। जी, मैं बात कर रहा हूं अरविंद पांडे की। अरविंद पांडे जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपने News World India के लिए वक्त निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद भाई साहब, तिलक जी बहुत बहुत धन्यवाद।
पांडे जी, शुरुआत मैं आपसे करता हूं क्योंकि मेरे साथ मेरे सहयोगी हैं और कुछ सवाल होंगे और कुछ जवाब होंगे। और सबसे पहले इस बात के लिए शुक्रिया मैं अदा करना चाहूंगा कि आप मीडिया के लिए आजकल बहुत कम वक्त निकाल रहे हैं, लेकिन हमारे लिए वक्त निकाला आपने, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी भाई साहब, मेहरबानी।
पांडे जी, मेरी शुरुआत आपसे शिक्षा मंत्रालय को लेकर, बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आपके पास थी। आपने शिक्षा विभाग में ऐसे कौन से काम किए जो मील का पत्थर है? जरा सबसे पहले उसी से ही बात कर लेते हैं। क्या किया अरविंद पांडे जी ने?
मैं सबसे पहले तिलक भाई, मैं आपको धन्यवाद दूंगा कि आज आपके चैनल के माध्यम से हमारे विभाग में, शिक्षा विभाग में एक से एक क्रांतिकारी बदलाव आए हैं जो आम जनता तक पहुंचेंगे। और मैं आपको विधिवत जानता हूं, आज की मीडिया के जो लोग होते हैं सब अच्छे होते हैं, लेकिन उनमें आप अलग से ही वास्तव में बहुत अच्छे हैं, मैं आपको व्यक्तिगत जानता हूं। तिलक जी, जो आपने बात की कि शिक्षा विभाग में क्या-क्या बदलाव आए हैं, मैं भाई साहब आपको बताना चाहता हूं। और जो प्रदेश की जनता जानती है, मैं वही विषय बोलूँगा जो हमने किया है। विद्यालयी शिक्षा को लोग कहते थे कि ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग अटैचमेंट का विभाग है, ये उद्योग विभाग है। मेरे शिक्षा मंत्री बनने से पहले ये आम जनता की धारणा थी, कुछ लोगों ने बनाने की भी कोशिश की।
हम्म।
मैं बिल्कुल भगवान को साक्षी मान के कह सकता हूँ कि आपके आशीर्वाद से, प्रदेश की जनता के आशीर्वाद से मुझ जैसे छोटे से व्यक्ति को शिक्षा मंत्री बनने का मौका मिला तो मैंने कोशिश की।
कि शिक्षा विभाग की जितनी लीकेज है उस लीकेज को बंद करके जितना इस प्रदेश का सुख है दुख है सबके हिस्से में बराबर आना चाहिए, किसी को अलग से सुविधा नहीं मिलनी चाहिए।
हम्म।
ट्रांसफर, पोस्टिंग, अटैचमेंट, ये जो धंधेबाजी थी इसको शत प्रतिशत समाप्त किया गया।
ट्रांसफर पोस्टिंग तो आपने बंद की, मैं तीन उपलब्धियों का जिक्र कर रहा हूं बतौर शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे जी की, वो तीन उपलब्धियां कौन सी हैं जो मैं ये कहूं कि कोई शिक्षा मंत्री नहीं कर पाया, वो अरविंद पांडे जी ने किया, वो तीन उपलब्धि।
बिल्कुल तिलक जी, मैं सबसे पहले उपलब्धि टू दी पॉइंटेड करना चाहूँगा, आपसे बताना चाहूँगा कि शिक्षा की गुणवत्ता के लिए उत्तराखंड प्रदेश फिसड्डी प्रदेशों में होता था, लेकिन हमारे शिक्षकों के मेहनत की बदौलत, हमारे अधिकारियों की एक सामूहिक मेहनत की बदौलत शिक्षा की गुणवत्ता पर हमने काम किया, जिसका प्रमाण है कि पहली बार राजकीय स्कूलों में छप्पन हजार एक सौ बहत्तर, मैं आंकड़े दे रहा हूं आपको, छप्पन हजार एक सौ बहत्तर छात्र संख्या बढ़ोतरी हुई है। हमेशा सरकारी स्कूलों में छात्र संख्या घटती थी। एक उपलब्धि। दूसरी उपलब्धि, शिक्षा की गुणवत्ता के लिए उत्तराखंड बहुत पिछले पायदान पर होता था। आज नीति आयोग ने शिक्षा की गुणवत्ता पर जो अपने उसके मानक हैं उस मानकों पर सर्वे किया तो उत्तराखंड शिक्षा की गुणवत्ता के लिए आज पूरे हिंदुस्तान में फिसड्डी स्थान से ऊपर उठकर आज चौथे स्थान पर आया है। यह हमारे शिक्षा की गुणवत्ता है। तीसरा, कहीं ना कहीं प्राइवेट स्कूलों में ये जो पाठ्यक्रम है एक ये बहुत बड़ा व्यवसाय होता था। हमने कोशिश की कि जिस किताब से करोड़पति का बेटा पढ़ेगा उसी से गरीब का बेटा पढ़ेगा। हमने सभी प्राइवेट लेखकों की किताबों का धंधेबाजी समाप्त किया और एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम हमने लागू किया लागू किया।
लागू किया।
लेकिन पांडे जी, ये एक सवाल ये भी है कि फीस एक्ट अभी तक नहीं आया। जैसे ही आप मंत्री बने थे, शिक्षा मंत्री, आपने सबसे पहले ये कहा था कि हम फीस एक्ट लाएंगे, लेकिन अभी तक वो एक्ट नज़र नहीं आया। आम जनता चाहती थी कि अरविंद पांडे वो फीस एक्ट लाएं, लेकिन अभी तक क्यों नहीं?
वो फीस एक्ट कहाँ है?
बिल्कुल, फीस एक्ट लागू होना चाहिए और हम अलग से इसको इसलिए नहीं कर पाए, हम अपनी कमी को कहीं ना कहीं हम स्वीकार करते हैं कि बहुत पहले हो जाना चाहिए था। लेकिन आप भी जानते हो भाई साहब कि लगभग डेढ़ साल दो साल से हम कोविड की उलझन में उलझे हुए हैं, सभी स्कूल बंद थे, तो हम इस वजह से थोड़ी दिक्कत आ गई। रिपोर्ट सब हमारे पास तैयार है। जो नई शिक्षा नीति का जो ड्राफ्ट है उसमें ऑलरेडी प्राइवेट स्कूलों को ये निर्देशित किया गया है कि आप वेबसाइट पे अपने सभी रिपोर्ट्स को अपलोड आप करेंगे ऑनलाइन।
नहीं नहीं, फीस एक्ट क्यों नहीं ला पाए?
जी फीस, मैं फीस की बात कर रहा हूँ, मैं मैं
मैं इतना जानना चाह रहे हैं हम कि फीस एक्ट का आपने जिक्र किया था,
बिल्कुल, वो गरीब जो बच्चा पढ़ना चाहता था,
बिल्कुल, मैं तिलक जी, मैं आपको, मैं हमारी आपकी बात एक ही है, हम कह नहीं पा रहे, मैं समझा नहीं पा रहा हूँ। नई शिक्षा नीति का हम वो पॉइंट हम अपने कैबिनेट पर लाने जा रहे हैं जो फीस एक्ट से भी बड़ा होगा।
अब महज कुछ दिन बचे हैं, आपने सत्ता में आते ही जब आपके पास विभाग था तब आपने ये बात कही थी फीस एक्ट लेकर आऊंगा,
जी जी हाँ, हो सकता है जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैंने मैंने
शुरुआत जब
और अरविंद पांडे जी ने ये बात बोली, वो कैसे मुकर गए इस बात?
जब मंत्रालय आपको मिला, आपका पहला वर्जन ही यही था कि हम फीस एक्ट लाएंगे।
बिल्कुल तिलक जी, फीस एक्ट फीस एक्ट को हम काफ़ी लागू करने में देरी हमसे हुई है, मैं स्वीकार कर रहा हूँ, मैं उससे पीछे नहीं हट रहा हूँ।
देरी नहीं सर, लगभग साढ़े चार साल आपने फीस एक्ट लाने में समय लगा दिया।
लेकिन मैं अब मैं अब ऐसा ना भाई साहब, अब उसको क्यों हम नहीं कर पाए, क्या नहीं कर पाए, उसमें हम तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन मैंने इसको स्वीकार किया है कि बहुत पहले हो जाना चाहिए था।
क्या शिक्षा माफियाओं का दबाव था?
नहीं, मैं आप जानते हो कि मैं दबाव में काम नहीं करता।
मैं जानता हूं, मैं इसीलिए मैं इसलिए आपसे कह रहा हूं कि अरविंद पांडे जी ने जो कमिटमेंट किया देश की राज्य की आवाम से, वो कमिटमेंट क्यों नहीं पूरा हुआ?
हाँ, मैं दबाव में मैं दबाव में काम नहीं करता। बिल्कुल हाँ, मैं मैं बिल्कुल मैं वजह आपको बता रहा हूँ, डेढ़ साल दो साल कोविड की समस्या आ गई।
आखिरकार क्या वजह रही उसकी
रिपोर्ट्स हमारे पास सब जिलों से हमने मंगा ली है, जो पेरेंट्स टीचर एसोसिएशन, जो प्राइवेट सेक्टर के स्कूल है उनसे डीएम के माध्यम से हमने डीएम को कमेटी का अध्यक्ष बनाया और उनके माध्यम से सभी जिलों से रिपोर्ट हमने मंगा ली है।
फीस एक्ट लागू हो,
जी हाँ, फीस एक्ट लागू के लिए ही। और ये जो हम फीस एक्ट बनाना चाहते हैं ना, इससे अच्छा ड्राफ्ट सेंट्रल गवर्नमेंट का नई नीति, नई शिक्षा नीति में प्राविधान किया गया है। हम उसे पॉइंट को कैबिनेट में लाने जा रहे हैं। सत्रह तारीख की कैबिनेट में हम ये पॉइंट लाने जा रहे हैं, जिससे आप, जी हाँ, जिससे जो जो ये फीस फी एक्ट से भी बड़ा प्राविधान है वो सबको प्राइवेट, जी हाँ बिल्कुल, जी हाँ
आप लेकर आएंगे? नहीं नहीं, जो आपकी कल्पना थी, जो आपका विजन था, फीस एक्ट आएगा,
जो आप चाहते थे?
सर बिल्कुल जो मैं चाहता था उससे बढ़िया ड्राफ्ट नई शिक्षा नीति में प्राविधान उसका सेंटर से ही है। हम उस पॉइंट को हम लागू करने जा रहे हैं, जो आम जनता को राहत मिलेगी और जो मैंने कमिटमेंट किया था वो मेरा कमिटमेंट भी पूर्ण होगा।
लेकिन जुम्मा जुम्मा बीस पच्चीस दिन बचे हैं सरकार के, आचार संहिता लगने वाली।
सत्रह बिल्कुल कोई बात नहीं, मन में नीयत ठीक हो भाई साहब तो दिन चौबीस घंटा भी बहुत होता है। हम सत्रह तारीख को कैबिनेट है और मुझे शत प्रतिशत उम्मीद है कि सत्रह की कैबिनेट में हम उस पॉइंट को हम लेके आएंगे।
चलिए मैं मैं आगे बढ़ता हूं। आपने कहा कि आप लेकर आएंगे नई फे, फीस एक्ट को लेकर आपने कहा, लेकिन आपने कहा हमने छात्रों की संख्या बढ़ाई स्कूलों में, बहुत अच्छी बात है, लेकिन शिक्षकों की संख्या बढ़ी कि नहीं बढ़ी?
जी।
बढ़ी, उसका आंकड़ा है?
बिल्कुल बिल्कुल उसका आंकड़ा है तिलक जी।
जी।
मैं आप मोटा मोटा आंकड़ा ये देखिए, प्रमाण देना चाहूँगा कि पहाड़ में, दुर्गम क्षेत्रों में हमेशा इस बात के लिए आंदोलन होते थे कि हमारे यहाँ अध्यापक नहीं है, अध्यापक दे दो। एक ही आंदोलन चलते थे पहाड़ में हमेशा, कई सालों से आपने देखा, आपको बहुत पुराना अनुभव है तिलक भाई।
जी।
आज की डेट में पहाड़ में एक भी जगह शिक्षक के लिए आंदोलन कहीं चल रहा हो तो आप मुझे बता दीजिएगा। हमने लगभग पाँच हज़ार गेस्ट टीचरों की तैनाती की और तैनाती वहाँ की जहाँ छात्र संख्या थी अधिकतम थी और जहाँ छात्र संख्या बढ़ सकती थी। दिक्कत कहाँ क्या आती थी, छात्र संख्या सरकारी स्कूलों में क्यों घटती थी कि स्कूल में मैथ पढ़ने वाले बच्चे हैं और वहाँ हिंदी का अध्यापक होता था, कई जगह साइंस पढ़ने वाले बच्चे हैं वहाँ संस्कृत का अध्यापक होता था। हमने विषयवार जहाँ अध्यापकों की कमी थी हमने विषयवार अध्यापकों की तैनाती की है, हमने प्रवक्ताओं की तैनाती की, हमने एलटी की तैनाती की। अभी लगभग छब्बीस सौ डीएलएड शिक्षक, प्राइमरी शिक्षकों की हमने तैनाती की, काउंसलिंग चल रही है। लगभग दो हज़ार से ज़्यादा तो तैनाती हो चुकी है उसमें प्राथमिक शिक्षकों में जिन्होंने डीएलएड किया, और छब्बीस सौ उसको हमको करना है।
नहीं, मैं वही सूची देख रहा था, बेसिक स्तर
एक एक सर, एक सवाल ये भी था,
लगभग लगभग मैं आपको बता रहा हूँ, कम से कम बता रहा हूँ, हो सकता है कि जो हमने प्रवक्ता, एलटी और गेस्ट टीचर और जो हमारे ये प्राथमिक शिक्षक है, इनकी संख्या लगभग ग्यारह हज़ार से ज़्यादा, इससे कम नहीं होगी।
जी।
ग्यारह हज़ार बोल रहा हूँ, मिनिमम संख्या जो नई शिक्षकों की भर्ती हमने की है, कम से कम ग्यारह हज़ार होगी, इससे ऊपर होगी, नीचे नहीं होगी।
सर एक सवाल आपने अभी कहा कि शिक्षा का स्तर बढ़ा, जो बहुत नीचे था, चौथे स्थान पर हम आए, लेकिन क्योंकि आपने कहा, आपने अभी बीच में कहा कि कोविड के वजह से हम फीस एक्ट नहीं ला पाए, लेकिन आपने ये भी नोटिस किया होगा कि कोविड की वजह से जो दुर्गम क्षेत्र के बच्चे थे वो पढ़ाई भी नहीं कर पाए, क्योंकि ना उनके पास स्मार्टफोन थे, ना उनके पास इंटरनेट की व्यवस्था थी।
ऑनलाइन क्लासेस।
तो इसकी जिम्मेदारी शिक्षा मंत्री की होनी चाहिए थी, नहीं होनी चाहिए थी?
शत प्रतिशत सरकार की जिम्मेवारी है, शिक्षा विभाग की जिम्मेवारी है, शिक्षा मंत्री की जिम्मेवारी है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिन बच्चों पे एंड्रॉयड मोबाइल नहीं थे, हमने दूरदर्शन के माध्यम से हमने अपने एपिसोड चलवाए ज्ञानदीप कार्यक्रम का। हमने रेडियो कम्युनिटी के माध्यम से जहाँ कनेक्ट कनेक्टिविटी नहीं होती है, हमने वहाँ भी बच्चों को पढ़ाने की कोशिश की। हमारे अध्यापक, आंकड़े हमारे पास हैं, जहाँ दुर्गम इलाके में कई जगह अध्यापक हैं जो बिना किसी शासनादेश के उन दुर्गम गाँव में जाके बच्चों को उनको मोटिवेट करने का काम और पढ़ाने का काम भी किया गया। तो रेडियो कम्युनिटी के माध्यम से, दूरदर्शन के माध्यम से, ज्ञानदीप कार्यक्रम के माध्यम से हमने बच्चों को पढ़ाने की कोशिश की, सरकारी स्कूलों के बच्चों को। और जहाँ जहाँ कनेक्ट
आप कह रहे हैं सर कि पढ़ाने की कोशिश की, हम लोग भी कार्यक्रम चलाते हैं, हम लोगों के पास भी कुछ सूचना है कि आप कह रहे हैं दूर दराज के, बल्कि टिहरी जनपद के कई ऐसे गांव थे जहां के लोगों की शिकायत थी कि हम हमारे बच्चे पढ़ नहीं पाए कोविड काल में, वो पढ़ना भूल गए क्योंकि उनके पास नेटवर्क नहीं था, फ़ोन नहीं था। बल्कि हम खास कार्यक्रम चलाते हैं अपना मेरा गांव मेरा शहर नाम से, उसमें हम लोगों से आम जनता ने जुड़ने की कोशिश की और ये समस्या हमें उठाई, इसलिए हम आपसे ये सवाल पूछ रहे हैं।
कहीं भाई साहब, मैं ये तो नहीं कह सकता कि हमने शत प्रतिशत बिल्कुल ठीक किया होगा, कहीं हो सकता है कि कहीं इस मुसीबत के दौर में कहीं कमी बच गई होगी, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो हमारे दूरदर्शन के माध्यम से जो हमने स्लॉट आवंटित कराए थे और जो बच्चों को दूरदर्शन के माध्यम से हमने पढ़ाने की कोशिश की, ज्ञानदीप कार्यक्रम के माध्यम से, रेडियो कम्युनिटी के माध्यम से, हम शत प्रतिशत तो नहीं, लेकिन हम कह सकते हैं कि उस मुसीबत के दौर में जहाँ कोई सरकारी सिस्टम नहीं होता था, हमने 500 हमने वर्चुअल क्लास हमने बनाए, इनके माध्यम से भी कहीं ना कहीं जो हमारे विषय विशेषज्ञ हैं उनके माध्यम से भी बच्चों को हमने पढ़ाने की कोशिश की।
आपने अभी कुछ देर पहले कहा कि मैंने दस हजार से ज्यादा नियुक्तियां दी शिक्षकों को, ज्यादा, ग्यारह हजार से ज्यादा।
ग्यारह हज़ार से ज़्यादा।
आपके पास आंकड़े हैं?
जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं मैं हमेशा चुनौती देता हूँ, मैं सबूत आंकड़े अपने पास रखता हूँ और बिल्कुल भाई साहब मेरे पास हैं।
आपने ये चुनौती दी थी। जी।
आप ये देखिए, प्राथमिक के चार हज़ार पाँच सौ उनतीस ये आंकड़े हैं मेरे पास, एल टी के अट्ठारह सौ अट्ठारह, और लेक्चरार के प्रवक्ता के चौदह सौ चौदह,
हम्म। हम्म। हम्म।
गेस्ट टीचर चार हज़ार चार सौ दस, और इसके अलावा कहीं खाली होते हैं तो जो वेटिंग में है हम उनको आज भी काउंसलिंग करके उनको तैनाती देते
अब मैं एक लिस्ट पढ़ता हूं, मैं अब एक लिस्ट पढ़ता हूं। बेसिक स्तर पर 2648 पद नियुक्ति नहीं हुई।
हैं। जी
माध्यमिक शिक्षा में एलटी में चौदह चौदह सौ इकतीस पद नियुक्ति नहीं हुई।
हाँ, मैं एक मिनट बात आपकी काट रहा हूँ। जो छब्बीस छब्बीस सौ की बात आपने की है ना, मैं उसी की बात बोल रहा हूँ आपको।
जी
उसमें हमारी तैनाती इसमें चल रही है, उसमें दो हज़ार से ज़्यादा शिक्षक स्कूलों में पहुँच चुके हैं। मैं आज की डेट की बोल रहा हूँ।
पहुंच चुके हैं।
जी हाँ
नहीं, मैं ये चाहता हूं क्योंकि आपने खुले तौर पर सार्वजनिक रूप से यह कहा था कि ये मेरी चुनौती है कि मैं सिर्फ अपने विभाग की बात करता हूं, मैंने 11,000 से ज्यादा नौकरी दी शिक्षा के स्तर पर। क्या विभाग के हिसाब से मैं ये जानना चाहता हूं, आप नाम और नंबर के साथ उस सूची को सार्वजनिक कर सकते हैं?
तिलक जी, मैं जानता हूँ आप कमिटमेंट के बहुत पक्के हो और ये बात हमने भी आपसे सीखी है, और मैं बिल्कुल मैं अपना कमिटमेंट पूरा नहीं कर पाऊँ ना तो मुझको वास्तव में इस इस दायित्व पर बैठने का मुझे हक ही नहीं होना चाहिए। मैं आपसे दावे से बोल रहा हूँ कि जो ग्यारह हज़ार मैंने बोला है, इस ग्यारह को ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह कर सकता हूँ, लेकिन दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे नहीं होगा। नाम और फ़ोन नंबर, बल्कि जब कहोगे हमारी सेंट्रलाइज यहाँ स्टूडियो है, पाँच सौ हमारे वर्चुअल क्लास बनी हुई हैं, इतने लोगों को मैं बिल्कुल ऑनलाइन आपकी मीटिंग करा सकता हूँ चौबीस घंटे के अंदर।
जी।
अगर जो कोई कहे कि इन लोगों से हम बिल्कुल साक्षात्कार करना चाहते हैं, वन टू वन बात करना चाहते हैं, बिल्कुल हम आपको मौका देंगे जिस दिन कहें आप।
नहीं, मैं करना चाहता हूं। हम जिस दिन आप बोलेंगे उस दिन न्यूज
उस दिन हम
जी नहीं, बिल्कुल तिलक जी,
वर्ल्ड इंडिया आपके साथ खड़ा होगा।
खड़ा होगा।
तिलक जी बिल्कुल।
मैं ये जानना चाहता हूं कि आपने जिनको
और ये ये बहुत बड़ा इत्तेफाक होगा और ये बहुत बड़ा हमारा सौभाग्य होगा कि जो लोग कुछ प्रदेश में नेता हैं जो झूठ की जिनकी बुनियाद झूठ पे है, जहाँ जाते हैं ऐसी बोल देते हैं कि सरकार ने अगर जो बत्तीस सौ लोगों को नौकरी दी होगी तो हम राजनीति से संन्यास ले लेंगे।
वो कौन सा दिन होगा जिस दिन हम पहुंचे?
हम्म
निश्चित ही उनको भी और हमको, हम दोनों का नजला साफ होगा आंखों का।
हम्म
और यह बिल्कुल निर्णायक की भूमिका में आप काम करेंगे ना तिलक जी, तो बिल्कुल मैं मैं चाहूंगा कि जितनी ये घड़ी आएगी आप हमको तो हम सारी व्यवस्था करेंगे, और जितने आंकड़े मैंने दिए हैं ये बिल्कुल संख्या के आधार पे सब आपको दिखेंगे।
नहीं, मैं बिल्कुल, हम सेतु जी, हम रैंडमली चेक कर लेंगे, हम रैंडमली चेक करेंगे।
और आप जिन लोगों ने ये राजनीतिक अपनी घोषणा की थी, आप उनसे भी कहिए कि आओ भाई हम फिजिकली हम बिल्कुल ऑनलाइन बात कर रहे हैं, आप आइए।
मैं बिल्कुल चाहूंगा, आप आप बोलेंगे मैं उस दिन बोलूंगा।
और जिस मंत्री ने ग्यारह हजार का आंकड़ा देने की बात की है वो सबको इकट्ठा करें।
आप जानते हैं कि मैं आप ही की तरह आपकी बात पे कमिटमेंट रहता है।
बिल्कुल हाँ हाँ तिलक जी, तिलक जी, ये हमारा सौभाग्य होगा, हमारी सरकार का सौभाग्य होगा कि आप जैसे कि जेन्युइन पत्रकार इस बात की वहाँ पुष्टि करेगा लोगों की, कम से कम आम जनता के में जो भ्रम फैलाया जा रहा है उसको एक जज की भूमिका भूमिका में आके आप सही स्थिति तो सामने लाएंगे।
आप बोलेंगे जिस दिन मैं उस दिन बोलूंगा।
मैं तैयार हूँ। आज से लेकर चौबीस घंटे बाद आप जिस दिन कहेंगे ग्यारह हजार मैंने बोला है, मैं ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह कर सकता हूँ, लेकिन दस हजार नौ सौ निन्यानवे नहीं होगा।
जी, ये कंफर्म है, कमिटमेंट है।
कन्फर्म कमिटमेंट है, कमिटमेंट है।
चलिए सुभाष, कमिटमेंट का जिक्र कर रहे हैं। आ, एक सवाल मेरा और था, आपकी मनाही के बावजूद शिक्षा प्रकोष्ठ में अधिकारी और शिक्षक की ज्वाइनिंग हो जाती है, क्यों?
उस प्रकोष्ठ में एनईपी को लागू करने के लिए टीम की आवश्यकता तो होती है होती है।
हम्म जी।
प्रकोष्ठ बना, वो कोई गलत नहीं बना। मेरा मात्र उसमें दिक्कत इतनी थी, या जो मैं चाहता हूँ, जो मेरी अभिलाषा है कि उस प्रकोष्ठ में ऑलरेडी पहले से हमारे पास अधिकारी हैं, कुछ शिक्षक हैं जो देहरादून में ही हैं। डाइट हो गया, सीमेंट हो गया, एस सी आर टी हो गया, इसमें बहुत से लोग हैं। हम इस प्रकोष्ठ में उनसे काम ले सकते थे और जिन स्कूलों से हम अध्यापकों को हमने हटाया है, उन अध्यापकों को उनके स्कूल में जाना चाहिए ताकि बच्चों की पढ़ाई प्रभावित ना हो। सिर्फ इतनी मंशा थी, वो सिर्फ उन्होंने कोई गलत नहीं किया।
नहीं, आपकी मनाही के बावजूद कैसे हो गया?
नहीं नहीं, जब हमने पहले बन गया, प्रकोष्ठ बना, वो ठीक बना, कुछ लोग लाए गए, वो गलत लाए गए, लेकिन उस पर हमारे निर्देश पर वो समाप्त कर दिया, उन लोगों को वापस भेज दिया गया।
आप विभागीय मंत्री हैं,
नहीं नहीं, हम तो इतना जानना चाह रहे हैं कि आपकी मनाही के बावजूद कैसे हो गया?
नहीं, हमारे मनाही के बाद नहीं किया गया, हटा दिया गया, उनको वापस कर दिया गया। नहीं है वो लोग।
आप सर विभागीय मंत्री हैं, आपसे पूछना चाहिए था क्योंकि आप ही मुख्य हैं, सारी जिम्मेदारी आप ही की बनती है।
मैं मैं बोल रहा हूँ, नहीं नहीं सुनिए, नई छोटे भाई, नई शिक्षा नीति को लागू करना सरकार की जिम्मेवारी है और उसमें बहुत बड़ा काम है वो। इस नाते प्रकोष्ठ बनना अच्छी बात है, कोई गलत नहीं है, लेकिन उस प्रकोष्ठ में जो यहाँ स्थानीय स्तर पर अधिकारी थे, कर्मचारी थे, हम उनका उपयोग कर सकते थे। उसी का मैंने निर्देश दिया और हमारे अधिकारियों ने उसका पालन कर दिया है।
अनुमति मिलने से पहले तेरह अधिकारियों को नियुक्त कर दिया, तेरह अधिकारी नियुक्त किए गए।
ऐसा ना, जो देखो, जो यहाँ स्थानीय स्तर पे थे, हम जिनका उपयोग कर सकते थे, हम उस पर आ गए हैं।
जी।
प्रकोष्ठ सही बना है, लोग गलत लाए गए, वो हमने निर्देश दिया, उनको बैक कर दिया गया। अब कोई विषय नहीं है।
अच्छा, एक और शिक्षा विभाग के महत्वपूर्ण विषय पर मैं आना चाहूंगा, फिर उसके बाद खेल के विषय पर भी जिक्र करेंगे।
जी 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 जी
साढ़े पांच शिक्षा साढ़े पांच हजार जो है वो शिक्षा प्रेरक नाराज हैं आपसे। उनका कहना यह है कि 2009 में जो स्कूलों से वो कार्यरत थे और 2018 में हमें हटा दिया गया, उनके लिए कुछ सोचा आपने?
आपसे मिलने भी पहुंचे हो,
बिल्कुल तिल, तिलक जी, ये हमारे प्रदेश के बच्चे हैं, हमारे भाई हैं और सभी लोग योग्य हैं।
हम्म
मैं उनकी कोई योग्यता पे प्रश्न चिन्ह मैं नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट से जब एक ट्रेंड शिक्षकों की एक गाइडलाइन तय हो गई तो उसको हम ओवररूल कैसे कर सकते हैं?
हम्म
उसमें डीएलएड है तो टीईटी होना चाहिए।
उन्हें आपने नियुक्ति में भी शामिल नहीं किया।
नहीं, वो नहीं, जो योग्य लोग हैं उनको हम शामिल करने वाले, हटाने वाले कौन होते हैं?
नहीं, उनकी योग्यता का पैमाना क्या है? सवाल यहां पर यह खड़ा होता है।
जो जो प्राथमिक शिक्षक बनेगा, डीएलएड करना पड़ेगा, टीईटी करना पड़ेगा।
हम्म
तो इसके जो विपरीत मात्र कई लोग ऐसे हैं जो इंटर पास हो गए, कई शिक्षा प्रेरक में कुछ लोग थे, सब तो नहीं। तब वो भी कहे कि हम शिक्षा प्रेरक के नाते हम विद्यालय शिक्षा में अध्यापक बन जाए, तो वो हमारे लिए टेक्निकली दिक्कत है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट से ही बात की मनाही हो गई है। आपको पता है सोलह पंद्रह हज़ार छः सौ सात या सोलह हज़ार शायद सोलह हज़ार के लगभग शिक्षक हैं जो जिन पे टीईटी ना करने का एक बहुत बड़ा, क्योंकि उनको भी ट्रेंड शिक्षक नहीं माना गया, तो बहुत मुश्किल से उनका भविष्य बचा।
हम्म जी। ये 2000 2009 से कार्यरत थे और
वो भी लोकसभा से हुआ। जी हाँ, जी हाँ। अब तो
और 18 तक।
2018 में हट गए।
अब तो 2000 2019 में हमारे पास एक सेंट्रल गवर्नमेंट का आदेश आ गया कि ट्रेंड शिक्षक जो होंगे वही स्कूलों में पढ़ाएंगे, तो उनका बाकायदा योग्यता तय है, तो उस योग्यता में जो आते हैं वो शिक्षक बनना है, उनका स्वागत है।
हम्म।
जो उस योग्यता को पूरा नहीं करते हैं उनके लिए हम सेंट्रल गवर्नमेंट को हम ओवररूल नहीं कर सकते, जो निर्देश है उसका।
ठीक, अब आप अब हम आते हैं खेल पर, क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण जिम्मा और वो खेल को लेकर तमाम सवाल इसलिए है पांडे जी क्योंकि आपसे पहले भी राजेंद्र भंडारी खेल मंत्री हुआ करते थे, उन्होंने भी कई कोशिश कई प्रयास किए, लेकिन आपने कौन सा ऐसा प्रयास किया खेल के नजरिए से जो उत्तराखंड में मील का पत्थर साबित हो?
बिल्कुल तिलक जी, आपके सहयोग से, आशीर्वाद से मुझको खेल मंत्री बनने का मौका मिला। तो आपने देखा होगा कि तीन चार प्रमुख बड़े बड़े प्रतिद्वंदी जिनकी अपनी एसोसिएशन है और उन पर बड़े बड़े मठाधीश लोगों का कब्जा था, जिनको ये उनकी अभिलाषा थी कि उत्तराखंड को बीसीसीआई से मान्यता तो मिले लेकिन मेरे एसोसिएशन को मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसे इनकी लड़ाई में और इसे स्वार्थ में 20 साल तक बीसीसीआई से क्रिकेट को मान्यता उत्तराखंड को नहीं मिली। मुझे मिल जाए, मुझे मिल जाए, इसे इनके लोभ लालच में और उत्तराखंड के बच्चों का जो क्रिकेट क्रिकेटर है उनका नुकसान हुआ।
हम्म।
20 साल में पहली बार किस एसोसिएशन को मान्यता मिलेगी किसको नहीं मिलेगी, इससे अलग हटकर मैंने किसी की परवाह नहीं की और एक खेल मंत्री होने के नाते मैंने क्रिकेटर बच्चों के भविष्य के लिए अलग से मेहनत किया और जिसकी वजह से आज मैं बीसीसीआई से क्रिकेट की मान्यता लेके आया।
सिर्फ क्रिकेट ही खेल नहीं है।
मैं आगे आ रहा हूँ, मैं आगे आ रहा हूँ।
जी।
क्रिकेट एक विश्व का सबसे लोकप्रिय खेल है इस समय तिलक भाई, और वो क्रिकेट के, की मान्यता आने की वजह से हजारों क्रिकेटर इस समय उत्तराखंड में पैदा हो गए, कई सौ एकेडमियाँ बन गई।
जी। हम्म।
ये भी एक काम है, ये भी बहुत बड़ा काम है।
जी।
हमारे कई बच्चे जिनके माता पिता होटलों में डंडा लेके नौकरी करते थे, आज उनके बच्चे कोई अंडर ट्वेंटी थ्री में खे, अंडर ट्वेंटी थ्री में खेला, कोई अंडर नाइनटीन में खेला, कोई अंडर सेवनटीन में खेला है, और वो बच्चे अच्छा खासा उनको उनके माँ बाप को उनका सम्मान बढ़ाया। जो गार्ड डंडा लेके गार्ड की नौकरी करते थे, माँ झाड़ू पोछा लगाती थी, ऐसे लोगों को सम्मान मिला है। एक काम। दूसरी बात, हमने खेल महाकुंभ की स्थापना की तिलक भाई। जिनको खेलों की जानकारी थी या जो खेल पृष्ठभूमि से आते थे उनके बच्चे तो योजना का लाभ ले लेते थे, लेकिन नीचे ग्राउंड लेवल पे बच्चों को जानकारी नहीं होती थी कि खेल में कैसे आगे बढ़ा जाए।
ठीक सर, एक
हमने एक मिनट भाई, हमने खेल महाकुंभ की स्थापना की। न्याय पंचायत लेवल पे पहली प्रतियोगिता न्याय पंचायत लेवल पे, जो बच्चा उसमें जीतेगा वो ब्लॉक लेवल की प्रतियोगिता में जाएगा, जो ब्लॉक लेवल में जीतेगा वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जो डिस्ट्रिक्ट में जीतेगा वो स्टेट लेवल की प्रतियोगिता में आएगा, जिसमें हज़ारों बच्चे स्पोर्ट्स कॉलेज में इसमें कंपटीशन दे रहे हैं। और यही नहीं किया हमने, हमने आकर्षक पुरस्कार भी बच्चों को दिया। पहली बार जो बच्चा अपने ब्लॉक में प्रथम आएगा दौड़ में या बेटी प्रथम आएगी, सबको स्कूटी पुरस्कार देंगे। हमने सौ से ज़्यादा स्कूटी बच्चों को मोटिवेट करने के लिए हमने पुरस्कार दिया। यही नहीं, हम चाहते हैं कि जिस बच्चे को ओलंपिक में जाने का मौका मिल जाए, एशियाड में जाने का मौका मिल जाए, उसके पीछे नेता, अभिनेता, अधिकारी, आम जनता पीछे घूमती है कि भाई ऑटोग्राफ दे दे। लेकिन जो बच्चा ओलंपिक में जाने के लिए जब प्रैक्टिस करता है, जब संघर्ष करता है, उन दोनों में उसका कोई सहयोग करने वाला नहीं होता है। उन दिनों के लिए उनका अभिभावक बन के ये सरकार खड़ी है। मैं, हम खेल नीति बना के लाए, उस खेल नीति में हमने ये खेल,
ठीक सर, एक एक बड़ा सवाल ये भी है कि रायपुर में स्नो जो ट्रैक है वो पिछले लंबे समय से बंद है, उसमें बहुत खर्चा हो रखा है, लेकिन अभी तक वो शुरू नहीं हुआ। उम्मीद कर रहे थे कि आप, आपसे बहुत उम्मीद थी लोगों की कि आप उसे शुरू करेंगे, लेकिन वो आज भी धूल फाक रहा है।
ये हमारी कमी हो सकती है, लेकिन ये कमी हो सकती है, हम मान लेते हैं।
लेकिन सर उत्तराखंड में केवल एक ही है वो।
जो है मैं उसकी बात भी कर रहा हूँ, जो बहुत महत्वपूर्ण है।
जी।
जो बंद है उसका कोई माई बाप था ही नहीं, कोई गाइड नहीं था, कोई प्रशिक्षक नहीं था, सफ़ेद हाथी बना के खड़ा किया गया। यह निश्चित ही उत्तराखंड के खेल पे एक बहुत बड़ा धब्बा है। जिन लोगों ने किया, क्यों किया, ये उस पर नहीं कहूँगा क्योंकि आज मैं सत्ता में हूँ।
किन्होंने किया वो?
वो आप ही की सरकार में बना था, पुरानी।
जिन्होंने भी किया हो, जी नहीं, जी नहीं, सरकार सबकी सबकी हमारी होती है, लेकिन उस समय सत्ता में हम नहीं थे, दूसरे दल थे, उन्होंने बना के खड़ा किया। और ये हकीकत में इतने बड़े प्रोजेक्ट ना हमेशा पीपीपी मोड पे बनाए जाते हैं जो चल भी सकें। सरकारी पैसों को ऐसे में उपयोग दुरुपयोग नहीं करना चाहिए।
आपने नए स्टेडियम बनवाए कुछ?
जी जी, हमारे पास अनगिनत, मैं आंकड़ा अभी मेरे पास इस समय नहीं है, लेकिन मैं आपको बहुत जल्दी दे सकता हूँ कि प्रत्येक ज़िले में हमने स्टेडियम, मिनी स्टेडियम बनाया।
आपने नए स्टेडियम बनवाए कुछ?
और यही नहीं बनाया हमने, जी हाँ, हमने बनवाया।
आपने बनवाए?
और बनाने के साथ साथ हमने सब जगह, हमने ईंटा बजरी और सरिया का, पत्थर का हमने महल खड़ा नहीं किया तिलक भाई, हमने सब जगह अच्छी क्वालिटी का स्टेडियम खड़ा किया और सब जगह हमने प्रशिक्षक भी दिया है। और यही नहीं, जो बच्चे स्टेडियम में खेलने आएंगे ना, प्रशिक्षण के दौरान हम प्रत्येक ज़िले में जो खेल नीति में हमने प्रावधान किया, तिलक भाई आपका एक मिनट लग सकता है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। जो जितने खेल में हम कर सकते हैं ना, हमने ये किया नहीं किया, हमने वो नहीं किया, हमारी उपलब्धि और विफलता सब हो सकती है, हम मानते हैं।
जी।
लेकिन जो सबसे बड़ी उपलब्धि है, जो इस खेल की बुनियाद साबित होगी, जो हमने खेल नीति बनाई तिलक भाई, हमने कोशिश की है कि जो बच्चे जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी है, जो आगे बढ़ सकते हैं, हम उन बच्चों का ट्रायल करेंगे और प्रत्येक ज़िले में आठ साल से लेके चौदह साल के बच्चों का ट्रायल करेंगे। प्रत्येक ज़िले में एक सौ सौ, एक सौ पचास बालक, एक सौ पचास बालिका, यानी एक ही जिले में तीन सौ बच्चों का सिलेक्शन करेंगे हम, मानक के, जो हमारे मानक हैं उनमें तीन सौ बच्चे जो सेलेक्ट होंगे ना, उनको हम पंद्रह सौ रुपये महीने की स्कॉलरशिप देंगे, ताकि उनको ट्रेनिंग के दौरान किसी के ऊपर हाथ, किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। एक बात, ये एक ग्रुप है, एक ग्रुप हो गया आठ से लेके चौदह।
जी।
दूसरा ग्रुप बनाया हमने चौदह साल से लेके तेईस साल तक। इस ग्रुप में सौ लड़के सौ लड़कियां प्रत्येक जिले में, यानी दो सौ बच्चे, उनको हम दो हज़ार रुपये महीना का, महीने की स्कॉलरशिप देंगे, ताकि किसी के आगे डाइट के लिए, छोटी मोटी आवश्यकताओं के लिए उनको किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। यही नहीं, जो चौदह साल से लेकर तेईस साल के एज ग्रुप में बच्चे हैं, इनको दो हज़ार की स्कॉलरशिप के साथ साथ महीने की हम दस हज़ार रुपये एक टाइम में हम उनकी आर्थिक सहायता भी करेंगे, ताकि अपने खेल से संबंधित कोई आवश्यकताएं हैं तो वो ले सकें, किसी के आगे हाथ ना फैलाएं। इसके अलावा सबसे बड़ी बात जो है, जो हमारे मान्यता प्राप्त संघ हैं, इनके, इनकी चैंपियनशिप होती है, नेशनल गेम होते हैं, पुलिस के गेम होते हैं, यूनिवर्सिटी के गेम होते हैं।
जी।
इन छोटे मोटे प्रतियोगिताओं में जो बच्चा मेडल जीतेगा ना, हम उसको भी दो हज़ार ग्रेड पे की सरकारी नौकरी देंगे, ताकि बच्चे को खेल के प्रति रुझान बढ़े। यही नहीं, जो Commonwealth, Asiad, Olympic, para Olympic, इनमें जो बच्चे मेडल जीत के लाएंगे, चौवन सौ ग्रेड पे से लेके छियालीस सौ, अड़तालीस सौ, अट्ठाईस सौ और दो हज़ार ग्रेड पे, इन सब ग्रेड पे में हम बच्चों को सरकारी नौकरी देंगे, ताकि खेलों के प्रति उनका अपना भविष्य सुरक्षित दिखाई पड़े। ये हमने काम किया तिलक भाई। ये छोटी सी बताई बात मैंने।
जी।
इसके अलावा जैसे आप हैं, आप अपनी कोई एकेडमी बनाना चाहते हैं, तो हमने शत प्रतिशत उसमें तय किया, हम आपको आर्थिक सहायता देंगे। कभी भी खेल सिर्फ सरकार से नहीं बढ़ेगी, जब तक प्राइवेट लोग इसमें शामिल नहीं होंगे तब तक खेल आगे नहीं बढ़ेगा। हमारी कोशिश है कि इसे नई खेल नीति की वजह से प्रदेश जहां आध्यात्मिक रूप से जाना जाता है, हमारे सैनिक प्रदेश जाना जाता है, ऐसी ये खेल प्रदेश भी जाना जाए, इस नाते हमने ये नई खेल नीति बनाई है।
चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूं, मैं आप पंचायती राज पे आता हूं। पंचायती राज के मसले को लेकर तमाम सवाल इस बात को लेकर उठे कि हाल ही में एक उत्तरकाशी में भ्रष्टाचार का मामला सामने आया, जिस पर आपने कहा कि हम कार्रवाई करेंगे। क्या कार्रवाई उसमें?
हमने जिला पंचायत अध्यक्ष की जो शिकायतें आई थी उस पर बिल्कुल हमने टीम बना के निर्देशित किया कमिश्नर को, डीएम को, उनकी जांच रिपोर्ट आने के पश्चात उस पर कार्रवाई की अनुमोदन होकर, संस्तुति होकर मेरे स्तर से शासन को चली गई है।
जी। लेकिन अब तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई।
बिल्कुल नियमतः होगी कि हमारी सरकार में कम से कम हमारे विभाग में जो लोग भ्रष्टाचार में हैं वो नहीं बचेंगे, कार्रवाई होगी।
कब तक होगी सर, कब तक?
जो एज ए पंचायत एज ए पंचायत राज मंत्री के नाते जो दायित्व होता है
सरकार आप ही की है।
हम्म।
वो हमने कर दिया है और बिल्कुल जो इसमें संलिप्त हैं और जो रिपोर्ट है उस पर कार्रवाई शत प्रतिशत हो जाएगी।
नहीं, लेकिन सवाल इसी बात को लेकर खड़े हो रहा है ना, अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, आपने आदेश कर दिया और अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई उस पर, इसलिए सवाल खड़े हो रहे हैं।
नहीं, सवाल खड़े जब तक कार्रवाई ना हो स्वाभाविक है, बात आएगी आएगी ऊपर और कार्रवाई होगी।
कार्रवाई होगी कब तक?
आ, हम मेरे स्तर से फाइल जा चुकी है, मैंने कार्रवाई कर दी है।
भ्रष्टाचार हुआ,
तो आखिरकार सर कार्रवाई हो क्यों नहीं रही जब आपके स्तर से चली गई तो?
बिल्कुल भ्रष्टाचार उसमें पाया गया है और उसके खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश हम
पाया गया और आपके आदेश के बावजूद अब तक कार्रवाई नहीं हुई,
बावजूद भी कार्रवाई नहीं हुई।
नहीं, अभी हमारे C D S Bipin Rawat ji दिवंगत हो गए, हो सकता है सब अधिकारी अधिकारी भी वहाँ आए, मुख्यमंत्री भी इसमें लिप्त हैं, इस नाते हो सकता है आदेश में थोड़ी लेट हो गया हो।
कार्रवाई होगी,
कार्रवाई होगी, शत प्रतिशत होगी।
ठीक, अब आते हैं आपके राजनीतिक पृष्ठभूमि पर, जो क्योंकि जो पुराने आपको जानते हैं उन्होंने आपको आक्रामक रूप में ही अपनाया है कि अरविंद पांडे बेहद आक्रामक नेता रहे, अपने क्षेत्र की आवाम के लिए लड़े।
हाँ
हमने तो वो दौर भी देखा, चीनी मिलों के आगे आप धरने पर भी बैठ गए। आज बाजपुर में, गदरपुर में, माफ करिएगा, गदरपुर में एक खास तौर पर चर्चा है कि अरविंद पांडे जी जो है गदरपुर से चुनाव नहीं लड़ना चाह रहे और आपके चाहने वाले कह रहे हैं कि सीट बदल दीजिए, क्या ये सच है?
सीट बदली है।
हाँ। जो नेता अपने क्षेत्र को बदल कर दूसरे क्षेत्रों में जाते हैं, यह मैं तो जो मानता हूँ, जो मेरा स्वभाव है, ये विफलता है। आदमी को कभी क्षेत्र नहीं बदलना चाहिए। और मैंने यहाँ पाँच साल काम किया है और जनता के बीच में रहा हूँ, बहुत लोगों ने मुझे इज्जत दिया है। अगर जो मैं इनको छोड़ता हूँ तो जनता के साथ इससे बड़ा कोई धोखा नहीं होता।
ये अफवाह है?
मैं बोल रहा हूँ ना, ये ये जो लोग हैं, वो वो लोग हैं जो चाहते हैं कि मैं हटूंगा तभी तो उनको लाभ मिलेगा, वो आ सकते हैं, लेकिन फिलहाल उनको अभी ये मौका नहीं दूंगा।
नहीं नहीं, गदरपुर को लेकर ये अफवाह उड़ रही है कि अरविंद पांडे जी छोड़ना चाह रहे हैं सीट,
गदरपुर की जनता ने मुझको बहुत इज्जत दिया है, मैं उनको मैं उनको धोखा नहीं दे सकता।
गदरपुर से ही चुनाव लड़ेंगे, गदरपुर से ही चुनाव लड़ेंगे अरविंद
अरविंद
अरविंद पांडे
पांडे,
पांडे गदरपुर से चुनाव लड़ेंगे?
अरविंद पांडे गदरपुर से ही चुनाव लड़ेगा,
गदरपुर से ही चुनाव लड़ेंगे।
गदरपुर से ही चुनाव लड़ूंगा। मैं अपनी जनता को धोखा कभी भी नहीं दूंगा।
आपने बाहरियों का जिक्र किया, आपके ही कई कैबिनेट मंत्री हैं, वो एक ही विधानसभा सीट पर अगली बार चुनाव नहीं लड़ते हैं, तो फिर वो कौन है?
तिलक भाई देखो, हम अब किसी के बारे में तो हम टिप्पणी करना ठीक नहीं, सब मुझसे वरिष्ठ हैं, वो कहना ठीक नहीं है। मैं अपनी बात कह सकता हूँ और आपको पता है हम जो कहते हैं, हम कोशिश करते हैं कि अपने कमिटमेंट पे कायम रहें।
गदरपुर से ही चुनाव लड़ेंगे ना?
गदरपुर से चुनाव लड़ेंगे शत प्रतिशत, किसी कीमत पे भी।
ठीक, आपने गदरपुर, ठीक, गदरपुर में ही मैं चर्चा करता हूं। बाजपुर की चीनी मिल जो है वो आ, क्योंकि बाजपुर आपका बहुत करीबी क्षेत्र रहा है, वहां पर चीनी मिल आज भी बदहाली के आंसू भारी। मैंने क्यों इसे जिक्र किया? आ, क्योंकि मैंने अरविंद पांडे जी को देखा है कि क्षेत्र की आवाम के लिए वो चीनी मिलों के आगे धरने तक पर बैठ गए। आज आपके मंत्री होते हुए, क्योंकि आपकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ गदरपुर तक सीमित नहीं है, वो कुमाऊं के वो तमाम क्षेत्र आज भी अरविंद पांडे जी को उस रूप में देखना चाहते हैं कि अपनी सरकार के खिलाफ भी वो धरने पर बैठ गए। तो अरविंद पांडे जी ने चीनी मिल की बदहाली को लेकर, आधुनिकीकरण को लेकर आज तक क्या किया?
तिलक जी, बिल्कुल सवाल आपका बिल्कुल ठीक है और मैं आपकी बात को स्वीकार करता हूँ कि चीनी मिल के हालात तो ठीक नहीं है, लेकिन हमारी सरकार ने ये कोशिश की कि चीनी मिलों के हालात ठीक होने चाहिए, क्योंकि वो रोज़गार का एक बहुत बड़ा एक माध्यम भी है और जो बाजपुर की जो अर्थतंत्र है और जो पहचान है वो चीनी मिल से ही है।
हम्म। हम्म।
और जब तक आपने आपने देखा होगा, जब तक मैं वहाँ का विधायक था, हमेशा चाहे पेराई को लेके हो, चाहे चीनी मिल के मेंटेनेंस का हो, चाहे कर्मचारियों की समस्याओं को लेके हो, हमेशा मैं एक मुखर रहता था। और मैं आज भी अपने मुख्यमंत्री से मिलके वहाँ एथेनॉल प्लांट लगाने के लिए हमने एक बहुत बड़ा प्रयास किया और मैं आपके माध्यम से मैं अपने मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद दूंगा कि एथेनॉल एथेनॉल आसवनी प्लांट है वहाँ,
आसवानी प्लांट है, आसवानी प्लांट है, वहां 20 करोड़ की जरूरत है, अब तक कुछ नहीं हो पाया वहां।
नहीं वो बैंक की लिमिट है, उसकी गारंटी सरकार को देनी है।
जी। हम्म।
और हमने ये बात अपने गन्ना मंत्री जी को भी हमने हमने आग्रह उनसे किया है और मुख्यमंत्री से भी आग्रह किया है कि जो बीस करोड़ की लिमिट है उसकी गारंटी गवर्नमेंट दे दे, ताकि चीनी मिल पे अर्थ जो बोझ है ना आर्थिक वो कम पड़े, उसको थोड़ा सरकार अपने जिम्मे ले लेगी तो चीनी जो हमारी डिस्टिलरी प्लांट है, आसवनी प्लांट है, ये थोड़ी अच्छी पोजीशन में आ जाएगी।
हम्म।
इसकी हमने कोशिश की है और मुख्यमंत्री जी से लगभग लगभग सहमति मिल चुकी है।
ठीक, एक और महत्वपूर्ण विषय पर आ रहे हैं हम। आ, सुभाष, यशपाल आर्य, यशपाल, यशपाल आर्य पर हमला हुआ तो आपने कहा ये कांग्रेसियों का षड्यंत्र है, आपको ऐसा क्यों लगा?
तिलक भाई, सबसे पहले तो जो ये जिनका आपने नाम लिया वो हमारे बड़े भाई हैं और मुझसे बहुत श्रेष्ठ हैं, बहुत वरिष्ठ हैं। और जो ये हमला हुआ जैसे भी हुआ, मैं सबसे पहले तो इस घटना की मैं निंदा करता हूँ। ये नहीं होना चाहिए, किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए।
हम्म।
साथ ही मैं यह कहूँगा कि मुझे इस बात का बहुत अफसोस है कि कुछ लोगों ने इस घटना से मेरा नाम जोड़ने की कोशिश की है।
जी।
तो मैं बिल्कुल स्पष्ट कहना चाहता हूँ कि मैं फाइटर आदमी हूँ, मैं अपने उसूलों का फाइटर हूँ। पीठ पीछे रह के किसी पर वार करना, सत्ता के मद में चूर होकर अपने पद का दुरुपयोग करना, ये अरविंद पांडे के चरित्र के विपरीत है।
आपका नाम क्यों जोड़ा गया इस पूरी घटना?
ये जिन्होंने जिन्होंने जोड़ा वो जाने, लेकिन इसके साथ ही बिल्कुल मैं स्पष्ट आपसे कहना चाहता हूँ तिलक भाई कि जो हमला हुआ, जिस पे हुआ वो भी, जिन्होंने किया वो भी, आप पूरी समीक्षा करा लीजिए, उसमें एक भी अरविंद पांडे या भारतीय जनता पार्टी या मुख्यमंत्री से जुड़ा हुआ व्यक्ति कोई होगा तो हमको राजनीति में बनने का कोई हक नहीं है।
कांग्रेस तो
जो आरोप लगा रहे हैं वो साबित कर दें तो हम राजनीति से हट जाएंगे, नहीं तो इतनी ऊंची बात करना ये हल्केपन की निशानी है, ये हल्कापन के।
आपने कहा कांग्रेस का षड्यंत्र है, क्यों? कल तक वो आपके साथ थे तो अच्छे थे।
कौन हमारे साथ थे?
यशपाल आर्य।
यशपाल आर्य जी।
तो उनको हम गलत कहाँ बोल रहे हैं भाई? हम तो गलत बोल रहे हैं कि अपनी जुबान पे आदमी को कंट्रोल होना चाहिए।
हम्म
वो अपने कार्यकर्ताओं को नहीं संभाल पा रहे हैं। ये झगड़ा कांग्रेस का तो है भाई, टिकट का झगड़ा है। जिस आदमी ने वहाँ पाँच साल काम किया है कांग्रेस की प्रत्याशी बनने के लिए, उसका जाके इन्होंने हक छीन लिया, तो लड़ाई इस बात की है।
हम्म
उससे क्या मतलब मुख्यमंत्री का भाई?
नहीं तो फिर अरविंद पांडे का नाम कहां से उछल रहा है?
उससे ये तो उनसे पूछो ना क्यों बोल रहे हैं। जो जो ये घटना घटी है उस पूरे घटना की आप समीक्षा कर लीजिए, एक एक फोटो है आपके पास है।
हम्म
अगर जो शत प्रतिशत दोनों पक्ष कांग्रेस के नहीं हुए,
लेकिन अरविंद अरविंद पांडे का नाम ही क्यों?
ये क्या पता मुझसे लगता प्रेम हो किसी को ज़्यादा, इस नाते वो लोग नाम ला गए भाई।
नहीं, वहां अगर कई विधायक हैं, कई आपके पड़ोसी विधायक हैं जो आक्रामक मा, माने जाते हैं, लेकिन अरविंद पांडे का नाम ही क्यों?
कई सारे विधायक हैं आपके, कई लोग हैं, आक्रमण माने जाते हैं, अरविंद पांडे ही क्यों?
देखो मैं पहली बात तो ये मैं इसको क्या शब्द, इस घटना को मैं क्या शब्द बोलूँ, शब्द भी हमारे पास नहीं है इतने गंदे कामों के लिए।
हम्म
आप, मैं किसी का नाम जोड़ूँ राजनीतिक हो सकता है, कोई और आदमी मेरा नाम जोड़े राजनीतिक हो सकता है, सही भी हो सकता है, लेकिन मैं एक बात बोल रहा हूँ, आप लोग तो भाई साहब ना उस पक्ष से ना इस पक्ष से हो, आप लोग तो सही बात और दोनों पक्ष की बात को रखने के लिए आप लोग पहचाने जाते हो, काम भी आपका यही है। आप इस पूरी घटना की एक समीक्षा कर लीजिए और इसमें सुई की नोक इतना भी कहीं भी भारतीय जनता पार्टी का अंशदान होगा ना, तो जो विपक्ष के लोग मेरे बोलेंगे ना, मैं उसको करने के लिए मैं दावा करता हूँ, मैं वादा करता हूँ आपसे। जो आरोप नहीं, मेरी कोई बात नहीं हुई, मेरी कोई बात नहीं।
यशपाल आर्य जी से बात हुई आपकी? इस आपने नहीं कहा कि मेरा नाम क्यों उछाला जा रहा है?
मैं क्यों कहूँ भाई, मुझे क्या आवश्यकता पड़ी कहने की? मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि जो घटना घटी है ये निंदनीय है, ये किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए।
आप ये कह रहे हैं कि अगर ये साबित करे तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूंगा।
कभी चुनाव लड़ने की सोचूंगा भी नहीं, सोचूंगा भी नहीं। लेकिन ये हम ही कह सकते हैं क्योंकि हम लोगों का कोई उसूल है। जो लोग प्रवासी पक्षियों जैसे ठंड में वहाँ, सर्दी में वहाँ, ये कोई भी कांग्रेस के लोग हैं जो अपने पद को पाने के लिए अपने बच्चों को, हाँ, अरे
कौन है वो? आपकी आधी कैबिनेट कांग्रेस की है, आपकी आधी कैबिनेट कांग्रेस की है।
आपके आधी कैबिनेट कांग्रेस की है,
भाई बिल्कुल हो सकती है। कांग्रेस में भी तो बहुत अच्छे लोग हैं जो राष्ट्र के लिए काम करना चाहते हैं, विचारों और उसूलों के लिए काम करना चाहते हैं। वो कांग्रेस में थक गए क्योंकि कांग्रेस वो कांग्रेस नहीं बची जिसने आज़ादी के समय में काम किया।
चर्चा तो यह है कि आपके कई विधायक उनके संपर्क में।
संपर्क में है,
अरे आप समय देखिएगा, कांग्रेस में जो नौ दस बचे हैं ना, शायद ही जो नौ दस कांग्रेस में है इस समय, गिनती के नौ नौ दस ही तो है भाई, वो बच जाए तो कह देना, गिनती के साथ बचे कुछ लोग।
कौन? हम्म
असंतोष है वहाँ, क्योंकि वहाँ निष्ठावान कार्यकर्ताओं की कोई पूछे नहीं है। तिलक जी आप बताओ ना, नैनीताल में
हम्म तो यश, यशपाल आर्य क्यों छोड़ गए आपको?
यार भाई मैं देखो ऐसा मैं बोल रहा हूँ ना कि जो लोग अपने निजी स्वार्थों की पॉलिटिक्स करते हैं उनके लिए ना कांग्रेस है ना बीजेपी है।
तो मुख्यमंत्री क्यों बदलने पड़ गए आपको यहाँ?
क्या दिक्कत है? हमारे यहाँ योग्य लोग हैं,
तो नाराज होकर विधायक दिल्ली तक पहुंचे, दिल्ली दरबार तक पहुंचे आपके कई विधायक,
कोई कोई नाराज होकर नहीं गया, बिल्कुल कहीं नहीं, कोई विधायक हमारे नाराज होकर नहीं गया। हमारे यहाँ तो देखो, सुनो जी नहीं, बिल्कुल कहीं से कहीं तक कोई ऐसी बात नहीं है।
आपके विभाग के मंत्री नाराज होकर दिल्ली पहुंच गए कि उनकी सुनी नहीं जाती है।
आप देखो विकास हमारी सरकार 2017 में बनी, त्रिवेंद्र सिंह जी लेके तीरथ सिंह रावत तक, आज पुष्कर सिंह धामी, तीनों लोगों ने अपने टाइम में बेमिसाल प्रदेश का विकास किया है।
तीन तीन मुख्यमंत्री।
तीन तीन मुख्यमंत्री, आप किस मुख्यमंत्री के कामों को लेकर अपने विधानसभा चुनाव में पहुंचेंगे?
जी हाँ, मैं त्रिवेंद्र सिंह जी के कामों को लेकर अपने विधानसभा में खड़ा रहता हूँ हमेशा, जो हम विकास का काम किया है, तीरथ सिंह रावत जी ने किया है, पुष्कर सिंह धामी जी ने किया है, तीनों मुख्यमंत्रियों के समय का।
अच्छा, तीन मुख्यमंत्री आपकी उपलब्धि है।
आप
मुझे एक बात बताइए, त्रिवेंद्र जी कहते हैं कि मुझे मालूम नहीं मुझे क्यों बदला गया, आपको मालूम है? तीरथ जी कहते हैं मुझे नहीं पता कि क्यों बदला गया,
त्रिवेंद्र सिंह जी देखो हमारे प्रदेश के वरिष्ठ नेता हैं,
आपको मालूम है क्यों बदला गया?
उनकी कई जगह आवश्यकता है, कई जगह आवश्यकता है। और भारतीय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, उनकी आवश्यकता आ,
अभी तो उनकी आवश्यकता उत्तराखंड में थी क्योंकि अंतिम समय था, चुनाव नजदीक था, उससे पहले बदला गया,
देखो देखो एक, एक बात सुनो, देखो ऐसा है हमारे यहाँ
नहीं, वजह तो होगी ना, आपको क्या लगता है क्यों बदला गया उनको?
वजह तो होगी कोई।
वजह कुछ नहीं, सिर्फ सिंपल वजह है कि देखो हमारे यहाँ योग्य लोगों की कमी नहीं है, योग्य लोगों की कमी नहीं है।
तो वो योग्य नहीं थे त्रिवेंद्र रावत जी?
कौन? त्रिवेंद्र जी योग्य हैं और उन्होंने बेमिसाल चार साढ़े चार साल प्रदेश का विकास किया।
तो सर पांच
नहीं तो आपका क्या
सेंटर सुनो, हमारी सेंटर की गवर्नमेंट को, हमारी हमारी संगठन के लोगों को लगा कि इस व्यक्ति का अन्य भी स्टेटों में उपयोग किया जा सकता है।
साल क्यों नहीं रखा उनको, पूरे पांच साल क्यों नहीं करवाया?
आपको वजह मालूम है क्यों छोड़ा उन्होंने, क्यों उनको हटाया गया?
तो एज किस देखिए ऐसा अब जब संगठन के लोग किस दृष्टिकोण से इतना बड़ा डिसीजन ले सकते हैं, हम वो नहीं कह सकते ना, हमको पता है। हम इतना देखिए ऐसा ना, मुख्यमंत्री बदलना बैठाना ये सेंट्रल गवर्नमेंट की हमारी पॉलिसी है, हमारी संगठन, हमारी विचारधारा है, हमारा संगठन है।
तीरथ जी को मालूम है आपको क्यों हटाया गया? अच्छा, तीनों में से अच्छा मुख्यमंत्री कौन लगा?
तीनों के तीनों बहुत अच्छे मुख्यमंत्री हैं और तीनों ने बेमिसाल काम किया और प्रदेश के हित में काम किया।
सबसे बेहतर काम किसने किया?
अब ये
तीनों ने बेहतर किया, बेहतर किया।
तीनों ने बेहतर किया।
त्रिवेंद्र रावत जी के पास चार साल थे, उसके बाद आए आपके तीरथ रावत जी, उनके पास कुछ चंद महीने रहे, उसके बाद आगे पुष्कर धामी जी। तो आप इन तीनों में से बेहतर काम किसका समझते हैं? एक का साढ़े चार साल का कार्यकाल, एक का कुछ महीनों का, और उसके बाद तो आप पुष्कर सिंह धामी की सरकार में देख ही रहे हैं।
आप तीनों मुख्यमंत्रियों का आप जमीन पे जाके, हो सकता कई लोग मेरे काम से खुश होंगे, कई लोग मेरे स्वभाव से हो सकता है कि गुस्सा हो जाएं, यह राजनीति में होता है कई बार। त्रिवेंद्र जी के टाइम में जो प्रदेश का विकास हुआ है, चौमुखी विकास हुआ है, उसी में कुछ लोग को हो सकता है कि उनका स्वभाव पसंद ना हो, ये तो राजनीति में होता है। मैं खुद हूँ, मैं मंत्री हूँ, कई लोगों को मेरा स्वभाव पसंद होगा, मेरा काम अच्छा नहीं लगता होगा। कई लोगों को मेरे काम बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन स्वभाव से लगता है यार तो बहुत अक्खड़ आदमी है। तो ये तो होता है, कोई खास बात नहीं है।
कौन था,
कौन?
कौन थे वो लोग जिनको स्वभाव पसंद नहीं है?
मैं मैं जनरल बात कर रहा हूँ, मैं मैं क्या पता कौन हो, कोई भी हो सकता है।
नहीं नहीं, कौन थे वो? अच्छा
मैं मैं अपनी बात कर रहा हूँ तिलक जी, आप एक बात बताओ, क्या मेरे मेरे जो काम है और मेरा स्वभाव, ये दोनों कोई आदमी थोड़ी पसंद करेगा?
जी।
तो, तो आदमी का अपना अपना टेस्ट है।
अच्छा, धामी जी की गारंटी है कि नहीं इस बार
किस बात की गारंटी?
मुख्यमंत्री बनेंगे?
मुख्यमंत्री बनाएंगे दोबारा,
पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री हैं और आने आने
नहीं नहीं, गारंटी है आगे रहेंगे।
आगे रहेंगे।
वाले 2022 में मैं आपको दावे से बोल रहा हूँ, निश्चित ही आज सत्तावन सीट है, कांग्रेस के अंदर नौ या दस विधायक हैं, छत्तीस गुट हैं। यहाँ भारतीय जनता पार्टी का एक संविधान है, एक निर्देश होता है, छोटा से लेकर बड़े कार्यकर्ता एक होते हैं।
नहीं, मैंने कहा धामी जी चेहरा होंगे कि नहीं इस बार, गारंटी है कि नहीं?
और सुनिए, सत्तावन सीट, सत्तावन सीट भारतीय जनता पार्टी की इसमें थी।
नहीं, सत्तावन अट्ठावन जीते आप, मैं कह रहा हूं कि
आज आने वाले टाइम में
आप आप दोबारा सरकार बनाते हैं तो
गारंटी, आपने साठ पार का नारा दिया, धामी जी
मैं बिल्कुल
धामी जी आपके
चेहरा है,
शत प्रतिशत आने वाले टाइम में 2022 में चुनाव होगा और पुष्कर सिंह धामी दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे,
मुख्यमंत्री रहेंगे।
कंफर्म है धामी जी मुख्यमंत्री।
कंफर्म है, बिल्कुल बिल्कुल मुख्यमंत्री बनेंगे।
अच्छा, एक चलते चलते क्योंकि वक्त भी आपके पास कम है,
जी
एक सवाल ये बनता है सर, एक सवाल ये भी है कि ये कहा जाता है कि जो शिक्षा मंत्री रहता है वो अपना विधानसभा चुनाव
आ, करना
नहीं,
हारता है, तो क्या अरविंद पांडे अपना चुनाव जीतकर ये भ्रम है जो खत्म करेंगे?
देखो भाई साहब, ये बात बिल्कुल, ये प्रदेश का अब तक का पैटर्न यही है कि जो शिक्षा मंत्री बनता है, देखो भाई वो चुनाव नहीं जीतता है, और चुनाव जीतना हारना ये भाई साहब जनता के हाथ में है।
इतिहास पुराना है,
निश्चित ही अगर जो हमारी विधानसभा की जनता को लगेगा कि निश्चित ही सारी व्यवस्थाओं से विपरीत जाके जो पहले चलती थी उन सबको ध्वस्त करने का काम किया है और विद्यालय शिक्षा को पारदर्शी चलाने का अरविंद पांडे ने काम किया है, रिस्क नहीं होगा।
ये रिस्क है आपके लिए, रिस्क है, रिस्क नहीं होगा।
तिलक भाई, इतिहास इसीलिए बनते हैं कि उसको तोड़ा जाए।
अच्छा, नया इतिहास लिखेंगे आप
नया इतिहास बिल्कुल मेरे विधानसभा की जनता लिखेगी, अरविंद पांडे जीत के आएगा, आप निश्चिंत रहिए।
अरविंद पांडे जी के। अच्छा, मुझे एक चलते चलते एक बात और, कर्नल कोठियाल कैसे नेता लगते हैं आपको?
देखो, व्यक्तिगत तो भाई साहब कोई भी व्यक्ति बुरा नहीं होता, हम किसी पर उसमें नहीं कहेंगे, लेकिन जो लोग लोगों को झूठे वादे करना कि हम तुमको ये फ्री कर देंगे वो फ्री कर देंगे, तो कम से कम वो दल तो ठीक नहीं है।
हम्म।
व्यक्ति कर्नल कोठियाल जी व्यक्ति अपने आप में अच्छे हो सकते हैं।
आप ही के मंत्री गणेश जोशी जी का हमने इंटरव्यू लिया, वो ये कह रहे हैं कि आने वाले वक्त में मैं परतें खोलूंगा, केदारनाथ में किया क्या उन्होंने। आप लोग किस चीज का इंतजार कर रहे हैं?
उन्होंने कहा कि सरकार इंतजार कर रही है चुनाव का, चुनाव आते ही हम सारे परतें खोलेंगे।
किसने कहा खोले, किसने कहा खोलेंगे,
केदारनाथ में जो कुछ हुआ
केदारनाथ में जो आपकी
कौन खोलेगा,
आपकी सरकार, जोशी जी कह रहे हैं, आपके मंत्री कह रहे हैं, सहयोगी मंत्री
सरकार
किसके लिए?
कर्नल कोठियाल के लिए कह रहे हैं।
कर्नल कोठियाल के लिए
देखिए, मंत्री जी ने कुछ कहा होगा तो वो तो इस बारे में वही ज़्यादा अच्छा बता पाएंगे, मैं तो उस बारे में नहीं कह सकता।
अच्छा, वो किसकी बी टीम है, आपकी या फिर कांग्रेस की?
किसकी? हाँ
आम आदमी पार्टी।
आम आदमी पार्टी।
देखो, मैं, मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। हर व्यक्ति के अपने अपने राजनीतिक दल हैं, उनकी अपनी विचारधारा है, अपने संविधान है, उसके तहत वो भी अपना आजमाइश कर रहे हैं, तो उस पर क्या टिप्पणी विप्पणी करनी, मैं ज़्यादा नहीं जानता।
आपकी बी टीम तो नहीं है वो?
<laughs> नहीं नहीं, ऐसा बी टीम और ए टीम का सवाल नहीं है। देखो भाई साहब, खेल अपनी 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 अपने अपने चरित्र का है, अपने अपने पार्टी के संविधान का संविधान का है, खेल इसका है। हम जनता के बीच में काम करते हैं तो जनता को लगेगा कि हाँ निश्चित ही इनके रहते हुए हम लोगों का सम्मान मिला है, तो जनता हमको मौका देगी। और ये जनता प्रदेश की,
नहीं तो फिर आप तो अभी यहाँ पे इंटरव्यू में डरा रहे हैं कि वो दस बचे हैं, दस भी नहीं बचेंगे,
मैं बोल रहा हूँ ना आपको, इसलिए बोल रहा हूँ मैं, नहीं नहीं, मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि हिंदुस्तान की जनता, उत्तराखंड की जनता जानती है कि जिनके लिए कहा ना मैंने कि विलुप्त हो जाएंगे ये, वो पूरे हिंदुस्तान से विलुप्ति के कगार पे हैं।
फिर तोड़फोड़ करेंगे आप। हम्म
और वो इसलिए हैं क्योंकि इन्हीं का एक नेता देश का प्रधानमंत्री बनता है और वो प्रधानमंत्री बन के बैठ के बोलता है कि मैं गांव के विकास के लिए दिल्ली से गांव में सौ रुपया भेजता हूँ, लेकिन दिल्ली से नीचे जाते जाते पिचासी रुपया दलाल खा जाते हैं, पंद्रह रुपया पहुँच पाते हैं।
हम्म।
उस पार्टी पर लोग कभी विश्वास नहीं कर सकते। एक बात। दूसरी बात, कुछ लोग ऐसे कांग्रेस के नेता बोलते हैं भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। क्या ऐसे लोगों को हिंदुस्तान की जनता वोट देगी? क्या ऐसे दल को क्या उत्तराखंड की जनता वोट देगी? वो भी उत्तराखंड की जो संवेदनशील जनता है, जो देवतुल्य जनता है, ये ऐसे देश को, हिंदुस्तान को टुकड़े टुकड़े करने वाले दल को कभी भी वोट नहीं देगी।
अच्छा, इस बार बीजेपी में मुस्लिम चेहरे को टिकट मिलेगा क्या लगता है आपको?
ये तो देखो हमारी जो कोर कमेटी है वो तय करेगी।
आपके यहाँ कोई मिलता नहीं काबिल?
नहीं, हमारे एक से एक काबिल लोग हैं, एक से एक काबिल लोग हैं। हमारे विभिन्न हमारे जो अल्पसंख्यक जो पद हैं उन पर हमारे मुस्लिम नेता हमारे,
आज तक आपने दिया नहीं टिकट किसी बीजेपी में मुस्लिम चेहरे को?
देखिए ऐसा भाई साहब, देखो बात टिकट की नहीं है, टिकट अरविंद पांडे तय नहीं करता, हमारी कोर कमेटी तय करती है, हमारा इसका पार्लियामेंट्री बोर्ड है वो तय करता है।
हैं।
इसके लिए अरविंद पांडे अधिकृत नहीं है, लेकिन मैं तो जिस बात के लिए अधिकृत हूँ मैं आपसे बोल रहा हूँ।
अच्छा, हरीश रावत कैसे नेता लगते हैं आपको?
मेरे विधानसभा मेरे हमारी विधानसभा में हमारी विधानसभा में कई मुस्लिम बूथ हैं, आप रिकॉर्ड निकाल लीजिएगा, कई ऐसे मुस्लिम बूथ हैं जहाँ चुनाव अरविंद पांडे जीतता है।
हम्म। ऑन रिकॉर्ड ठुकराल जी ने कहा कि मुझे मुसलमान वोटरों की जरूरत नहीं है, मेरे साथ इंटरव्यू में कहा उन्होंने।
देखिए वैसा उन्होंने कहा होगा तो इस बारे में वो ज़्यादा कर सकते हैं। हम तो देखो हम सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास। हम
हरीश रावत जी कैसे नेता लगते हैं आपको?
हरीश रावत जी देखो भाई हमारे बहुत वरिष्ठ नेता हैं, प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, लेकिन ऐसे मुख्यमंत्री अच्छे नहीं हैं।
हम्म।
जो मुख्यमंत्री पद पे बैठ के ये बोले कि जिसको जितना लूटना लूट लो, मैं अपनी आंखें मूंद लूँगा, ऐसा मुख्यमंत्री पसंद नहीं है।
हम्म।
व्यक्ति अच्छे हो सकते हैं, मेरे अभिभावक के रूप में हो सकते हैं।
हरक सिंह रावत जाएंगे तो नहीं छोड़ के?
हरक सिंह रावत देखो संघ का स्वयंसेवक है, मेरी बात नोट कर लीजिए आप, मैं बोल रहा हूँ मेरी बात को एक एक शब्द नोट कर लीजिए।
पक्का? उनकी गारंटी तो उनके विधानसभा क्षेत्र की जनता भी नहीं लेती
मैं गारंटी दे सकता हूँ, अरविंद पांडे गारंटी दे सकता है, हरक सिंह रावत संघ का स्वयंसेवक है, हर आदमी से
कि हरक सिंह रावत नहीं जाएंगे। वो तो आप गारंटी दे सकते हैं कोटद्वार से चुनाव लड़ेंगे वो?
मैं इस बात की गारंटी नहीं दे सकता। कौन, सुनिए, ये हमारी, ये नहीं सुनिए, ये हमारी कोर कमेटी, सुनिए कौन कहाँ से चुनाव लड़ेगा ये कोर कमेटी तय करेगी, पार्लियामेंट्री बोर्ड तय करेगा।
नहीं दे सकते ना आप। नहीं नहीं, वो उनकी गारंटी है ही नहीं, उनके क्षेत्र की जनता नहीं जानती कि वो चुनाव लड़ेंगे। नहीं, आपने प्रवासी पक्षियों का जिक्र किया, आपने कहा कि प्रवासी पक्षी, तो प्रवासी पक्षी तो हरक सिंह रावत भी हुए।
हरक सिंह हरक सिंह रावत प्रवासी पक्षी नहीं है, संघ का स्वयंसेवक है।
हम्म।
और कभी गलतियां हर इंसान से हो जाती है, राजनीति हो जाती है, हमसे कोई भूल चूक हो जाती होगी भाई, लेकिन दल बदल वाला काम हरक सिंह रावत नहीं कर सकते। संघ का स्वयंसेवक है, किसी कारण भूल चूक कभी हो गई होगी, अन्य दलों में गए, लेकिन सब चीज़ को देखने के बाद निश्चित ही वो आदमी संघ का स्वयंसेवक है और आज भारतीय जनता पार्टी का सबसे कद्दावर और वरिष्ठ नेता है। और आने वाले टाइम में सरकार लाने में हरक सिंह रावत जी की हमारी बहुत बड़ी भूमिका होगी, क्योंकि ये आदमी फाइटर है, मजबूत आदमी है।
आप तो ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री का चेहरा होंगे, आपकी बातों से ऐसा महसूस हो रहा है।
किसका? हमारे मुख्यमंत्री, हमारा ये आदमी हमारा अभिभावक है हरक सिंह रावत। देखो भाई, अनुभव के आधार पर हम लोगों का बड़ा भाई है।
हम्म।
और पुष्कर सिंह धामी उसके छोटे भाई हैं, उनको मुख्यमंत्री बनाने के लिए हरक सिंह रावत क्यों नहीं लड़ेगा, क्यों नहीं फाइटर बनेगा? प्रदेश के कोने कोने में हरक सिंह रावत फाइटर बनके सरकार को लाने का काम करेंगे, ये मेरा दावा है, दावा है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much Arvind Pandey ji, आपने News World India के लिए वक्त निकाला और हमेशा की तरह बेबाक अंदाज से अपनी बातों को रखा आपने, और खास तौर पर ऐसे दौर में जब आप मीडिया से थोड़ी दूरी बना के रखते हैं, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद भाई साहब, मेहरबानी तिलक भाई, हमें भी बहुत अच्छा लगा।
Thank you, thank you so much. तो ये थे हमारे साथ शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे, जिन्होंने बेबाक अंदाज से अपनी बात को रखा। मुझे और मेरे सहयोगी सुभाष को दीजिए इजाजत, अगली बार होगी एक नई शख्सियत से मुलाकात। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। बतौर शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे जी की वो तीन उपलब्धियां कौन सी हैं जो मैं ये कहूं कि कोई शिक्षा मंत्री नहीं कर पाया, वो अरविंद पांडे जी ने की। इस एक्ट का आपने जिक्र किया था,
बिल्कुल, वो गरीब जो बच्चा पढ़ना चाहता था।
बिल्कुल, मैं तिलक जी, मैं आपको, मैं, हमारी आपकी बात एक ही है, हम कह नहीं पा रहे, मैं समझा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन कोई बात मैं क्यों कहूँ भाई, मुझे क्या आवश्यकता पड़ी कहने की?
आपने नहीं कहा कि मेरा नाम क्यों उछाला जा रहा है।
कर लीजिए,
गारंटी तो उनके विधानसभा क्षेत्र की जनता भी नहीं देगी
मैं गारंटी दे सकता हूँ, अरविंद पांडे गारंटी दे सकता है, हरक सिंह रावत संघ का स्वयंसेवक है।
कि हरक सिंह रावत नहीं जाएंगे।
हमारे यहाँ तो देखो, सुनो जी, नहीं बिल्कुल कहीं से कहीं तक कोई ऐसी बात नहीं है।
आपके विभाग के मंत्री नाराज होकर दिल्ली पहुंच गए कि उनकी सुनी नहीं जाती है।
सार्वजनिक रूप से यह कहा था कि यह मेरी चुनौती है कि मैं सिर्फ अपने विभाग की बात करता हूं, मैंने ग्यारह हजार से ज्यादा नौकरी दी।
आप कमिटमेंट के बहुत पक्के हो और ये बात हमने भी आपसे सीखी है।